मैं राहुल सिन्हा ड्रीमलेंस टीवी के वेड टॉक्स में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप अगर Wedding Photographer हैं या फिर एक Wedding Photography Business स्टार्ट करने की सोच रहे हैं या उन बच्चों के पेरेंट्स हैं जो अपना करियर Wedding Photography में आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं Wedding Photography जगत से जुड़ी कुछ विशेष बातों को लेके आपके पास आया हूं जो आप लोगों ने मेरे करियर के दौरान मुझे पूछा है या तो मैंने एक्सपीरियंस किया है। दोस्तों, यह छह वीडियो की एक सीरीज रहने वाली है जिसका आज यह एक इंट्रोडक्टरी पार्ट है। अगर आप अपने Wedding Photography Business को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अपने परिवार को खुश रखना चाहते हैं, अपने बिजनेस को एक ऊंचे मुकाम पर पहुंचाना चाहते हैं, एक ईएमआई मुक्त जिंदगी चाहते हैं और एक बेहतरीन Wedding Photographer अगर बनना चाहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है। इस पूरे सीरीज को अंत तक अवश्य देखें। और दोस्तों, आप Wedding Photography Business इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपके दोस्तों ने इसे करके अच्छा पैसा कमाया है या फिर काफी अच्छा मुकाम हासिल किया है, तो यह वीडियो आपके लिए नहीं है। आप अगर हमारी चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली एपिसोड्स की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसकी लुत्फ उठा पाएं। आप यह वीडियो अगर Facebook पे देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई हमारी यूट्यूब चैनल की लिंक को क्लिक कर हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाएं। दोस्तों, आप अगर यह वीडियो अभी भी देख रहे हैं तो मैं मानता हूं कि आप एक सीरियस Wedding Photographer हैं या फिर आप एक serious Wedding Photography Business start करने की सोच रहे हैं। तो आइए क्यों ना एक साथ Wedding Photography Business और इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाया जाए। हम जब स्कूल में होते हैं, हमारी बचपन से ही ख्वाहिश होती है, या तो हम बड़े होकर डॉक्टर बनेंगे, एक इंजीनियर बनेंगे, फिल्मों में एक्टिंग करेंगे, एक टीचर बनेंगे। पर समय के अनुसार और एक्सपीरियंस के अनुसार ये सारे इच्छाएं बदलने लगती है और फोटोग्राफी भी इन्हीं इच्छाओं में से एक है जिसका जन्म ज्यादातर हॉबी के तरह से होता है। हम बचपन में या तो पिताजी की कैमरा, दोस्तों का डीएसएलआर या अपने फ़ोन से कुछ तस्वीरें लेना शुरू करते हैं। समय के अनुसार हमारी एक्सपीरियंस बढ़ने लगती है और हम फोटोग्राफी में काफ़ी कुछ सीखने लगते हैं। हम धीरे-धीरे इसे अपने हॉबी लिस्ट में डाल देते हैं। प्रॉब्लम की शुरुआत तब होती है जब हम इसे प्रोफेशनली अपने करियर में आगे लेना चाहते हैं या फिर आगे बढ़ाना चाहते हैं। जैसे कि इक्विपमेंट्स का काफ़ी कॉस्टली होना, अपने पेरेंट्स का इस प्रोफेशन में हमारा सपोर्ट ना करना इत्यादि। हमें अपने बलबूते पे चीज़ों को समझना होता है, डिसीजन लेना होता है, आगे बढ़ना होता है और अपने काम से प्रूफ करके दिखाना होता है कि हमने जो डिसीजन लिया था वो सही है, वो सही था और हम इसे लेके अपने करियर में आगे बढ़ सकते हैं, अपना पालन पोषण कर सकते हैं। हमें यह सुनिश्चित करना होता है कि हम इस प्रोफेशन से अपना जिंदगी चला पाएंगे, अपने परिवार का पालन पोषण कर पाएंगे, अपने बच्चे को एक अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड कर पाएंगे, साथ में अपना बैंक बैलेंस भी बढ़ा पाएंगे। तो दोस्तों, पहला प्रश्न यही है, क्या यह प्रोफेशन हमें अच्छा जिंदगी प्रोवाइड कर पाएगी? कल को अगर हमारी फैमिली बढ़ती है तो हम क्या उनका पालन पोषण कर पाएंगे? हम क्या अपने लिए पर्याप्त सेविंग कर पाएंगे? तो दोस्तों, हमारे इस सीरीज का पहला वीडियो इसी टॉपिक पे है और हमारा पहला एपिसोड का विषय है, आपने अपने जीवन में Wedding Photography का एज एन प्रोफेशन चयन क्यों किया है। दोस्तों, आप यह वीडियो अगर अभी तक देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली एपिसोड्स की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और आप अगर यह वीडियो अपलोड होने के काफ़ी दिन बाद यह वीडियो देख रहे हैं तो ऊपर कार्ड पे दिए हुए लिंक पे आप क्लिक करके डायरेक्टली Episode 1 में जा सकते हैं। दोस्तों, अगर हम अपने जीवन में Wedding Photography को एज ए प्रोफेशन चयन करने की डिसीजन से सहमत हैं तो हमारे दूसरी पड़ाव की शुरुआत यहीं से हो जाती है। हर बिजनेस के शुरुआत में ही हमें यह समझ लेना जरूरी होता है कि उस बिजनेस का मॉडल क्या है, उस बिजनेस को स्टार्ट करने में कितना प्रिंसिपल लगने वाला है और उसका कितने समय के बाद किस तरह से हमें रिटर्न मिलने वाला है। अगर हम यह पूरी साइकिल को समझ लें तो कोई भी बिजनेस आसान बन जाता है और हर एक बिजनेस की तरह यह Wedding Photography Business भी है।
बल्कि कहा जा सकता है कि यह और भी पेचीदा है। पेचीदा इसलिए क्योंकि यहाँ हमें दिखाने के लिए सिर्फ अपना टैलेंट होता है, हम यहाँ कोई प्रोडक्ट की सेलिंग नहीं कर रहे होते। और पेचीदा इसलिए भी क्योंकि इस बिजनेस में काफी सारा कॉस्ट छुपा होता है जो जाने अनजाने में हम कैलकुलेट करना भूल जाते हैं। और हमारा इस सीरीज का दूसरा एपिसोड इसी टॉपिक पे है कि हम Wedding Photography Business स्टार्ट कैसे करें, जहां हम उन चीजों को समझने की कोशिश करेंगे कि Wedding Photography Business स्टार्ट करने से पहले हमें क्या-क्या समझना जरूरी है, क्या-क्या जुटाना जरूरी है, इस बिजनेस का मॉडल क्या है, इस बिजनेस से हमें कितना रिटर्न मिल सकता है, या फिर जो रिटर्न हम चाहते हैं अपने बिजनेस से, या फिर हमारी लाइफ की जो एक डिमांड है वह क्या ये बिजनेस पूरी कर पाएगी। अपने फोटोग्राफी करियर के दौरान हमने अपने दोस्तों को काफी दफे कहते सुना है, यार एक फोटो क्लिक करना मेरी, या फिर काफी सारे लोग यह भी कहते हैं एक फोटो की ही तो बात है, मानो जैसे एक फोटो क्लिक की कोई कीमत ही ना हो। हमने अपने जीवन में क्या कभी कैलकुलेट किया है कि वह कीमत क्या है? एक शटर की क्या कीमत हो सकती है? एक पिक्चर की इस बिजनेस में क्या कीमत है? इन सब चीजों को अगर हम समझ जाएं तो फोटोग्राफी बिजनेस और भी आसान बन जाता है। आपने खुद क्या कभी कैलकुलेट किया है कि एक क्लिक का क्या कीमत है? अगर नहीं किया है तो हम साथ मिलके अपने तीसरे एपिसोड में इसकी कैलकुलेशन करेंगे, जिसका टॉपिक है एक क्लिक का क्या कीमत है। दोस्तों, मैंने अपनी पूरी वर्किंग टेन्योर में देखा है कि लोग कंफ्यूज रहते हैं या फिर परेशान रहते हैं कि एक वेडिंग बुकिंग का हम कितना चार्ज करें। या तो वह अपने क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा चार्ज कर बैठते हैं या फिर इतना कम चार्ज कर बैठते हैं कि इसका प्रभाव पूरे इंडस्ट्री में पड़ जाता है। अपना खर्चा, परिवार का खर्चा, ऑफिस चलाने का खर्चा, सॉफ्टवेयर का खर्चा और बहुत सारे कॉस्ट को कैलकुलेट ना करने का वजह बनता है बिजनेस में लॉस और कुछ समय के बाद बिजनेस का बंद हो जाना। आप भी ऐसी मुश्किल घड़ी में ना पड़ें, इसीलिए हम चर्चा करेंगे अपने अगले एपिसोड में इसी विषय पे, जिसका टाइटल है कि हमें एक प्रोजेक्ट का कितना चार्ज लेना चाहिए। इस इंडस्ट्री की सबसे बड़ी समस्या है टेक्नोलॉजी का काफी तेज रफ्तार से बदलना। एसएलआर से डीएसएलआर, डीएसएलआर में काफी अपग्रेड्स, डीएसएलआर से mirrorless, auto focusing system, eye auto focus, videos में एसडी से फुल एचडी, फुल एचडी से 4K, और क्या नहीं। बदलते टेक्नोलॉजी के दौर में कभी-कभी काफ़ी मुश्किल हो जाता है समय के अनुसार अपने आप को अपग्रेड करना, अपने इक्विपमेंट्स को अपग्रेड करना और अपने बिजनेस को बचाए रखना, और समय के अनुसार अपडेटेड रहना भी जरूरी है। ऐसे में यह याद रखना कि हम जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वह जायज है या नहीं, कहीं हम अपने बिजनेस स्टैंडर्ड के अनुसार ज़्यादा तो इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं और इसके वजह से हमारी बिजनेस लॉस में तो नहीं जाएगी। इसी टॉपिक पे हमारा पांचवा एपिसोड है जिसका टाइटल है कहीं हम जरूरत से ज़्यादा इन्वेस्ट तो नहीं कर रहे हैं। फिर यह समझ पाना कि हमने जिन इक्विपमेंट्स पे इन्वेस्टमेंट किया है समय के अनुसार इन इक्विपमेंट्स पे डिप्रिसिएशन वैल्यू क्या है। और इसी विषय पे हमारा अंतिम एपिसोड है जिसका टाइटल है Equipment Depreciation क्या है और इसका हमारे बिजनेस पे क्या प्रभाव पड़ता है। इसी के साथ मैं आज का इंट्रोडक्टरी सेशन यहीं पे समाप्त करता हूं। इस सीरीज को अपने दोस्तों के साथ, अपने कोलीग के साथ, अपने फ्रीलांसर के साथ शेयर करें और उन्हें भी इस वीडियो का लाभ उठाने का अवसर दें। दोस्तों, अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली एपिसोड्स की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।